नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप jyotish zara hatke, आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend santosh santoshi. विषय बहुत स्ट्रांग है, लक्ष्मी की बात है आज। मित्रों, इसमें कतई दो राय नहीं कि आशीर्वाद के द्वारा और कुछ प्रयोगों के द्वारा हम प्रारब्ध में कुछ इंटरफेरेंस करते हैं, हस्तक्षेप करते हैं। जैसे दरिद्र योग, कुंडली में भिखारी योग, मतलब ऐसा व्यक्ति जिसको दूसरे से पैसा ले लेकर के काम करने की मजबूरी हो, वो भिखारी योग में आता है। जो भीख लेने के बाद भी सुखी ना हो, फिर भी कुछ ना कुछ कमी रहे, वो दरिद्र योग में आता है। आप गया आदर गया, नैनन गया स्नेह, ये तीनों तब ही गए जब ही कहा कछु देह। ये दोहा है, शायद रहीम दास जी का होगा, मुझे क्षमा के साथ कि मुझे याद नहीं किसका है, लेकिन ये पढ़ा है मैंने यूपी बोर्ड में। तो सबसे बड़ी मजबूती आर्थिक सुदृढ़ता और स्वावलंबन, अपने ऊपर निर्भर, दूसरों पर नहीं, किसी पर निर्भरता नहीं। आपको जानकर ताज्जुब होगा कि व्यापार योग मजबूत ग्रहों से होते हैं और नौकरी योग पापी ग्रहों से होते हैं। दासता योग होता है। भले ही आप एक करोड़ रुपया महीना पाओ, आप उस एक हजार रुपया महीना कमाने वाले से गरीब हो जो अपने दम पर प्राप्त करता है, जो अपने दम से करता है, जैसे चाहे रिक्शा चलाने वाला हो या सड़क के किनारे बैठा हुआ जूता बनाने वाला मोची हो, आपकी तुलना में वो अमीर है, मैं दावे से कह सकता हूं। आज वो बीमार है, नहीं जाएगा ऑफिस, कोई बंधन नहीं है, नहीं चलाएगा रिक्शा, सोएगा आज, बिंदास है, किसी पर निर्भर नहीं है। तो यह राजयोग है। स्वावलंबन, आत्मनिर्भरता, यह राजयोग है। और परनिर्भरता, परावलंबी जीव दुर्योग है। तो आज बात लक्ष्मी की हम करेंगे, कैसे मां लक्ष्मी को रिझाया जाए। मूल है कि ऐसे दरिद्र योग, भिखारी योग में सेंध लगाना एक्सपेरिमेंट के दम पर, प्रयोगों के दम पर, क्या पता कुछ दिन फिर ही जाए। बस ये ट्रायल है, with due respect to God almighty nature creator, with due respect. हम सेंध लगा रहे हैं, आपकी होनी में उंगली कर रहे हैं। तो भैया दो चीजें, गुलाब जल और चीनी। अब इन दोनों का धन के साथ सम्यक संबंध हम बता देते हैं और फिर हम आगे बढ़ेंगे कि किस तरह से गुलाब जल और चीनी लक्ष्मी से संबंध रखता है, माँ लक्ष्मी की कृपा का पात्र बनाता है। ये दोनों हम चीजें बताते हैं आपको। देखिए, शुक्र काल पुरुष की कुंडली में द्वितीयेश है, द्वितीय भाव का स्वामी है। यह आपके धन का नैसर्गिक कारक है और इस घर में एक ही ग्रह उच्च का होता है जो नैसर्गिक रूप से चतुर्थ भाव सुख भाव का स्वामी होता है। काल पुरुष की कुंडली मेष लग्न के अनुसार वो है चंद्रमा, वो वृषभ राशि में उच्च का होता है कि नहीं होता? तो द्वितीय चतुर्थ को यहां पर समझना बहुत अनिवार्य है। अगर किसी के भी जन्मांक में, ध्यान दीजिएगा, द्वितीयेश और चतुर्थेश मजबूत स्थिति में हो, दोनों अपने घर के हो या दोनों का अपने घर से संबंध हो डायरेक्ट किसी भी रूप में, द्वितीयेश और चतुर्थेश, तो आपको कभी किसी के सामने यूं नहीं करना पड़ेगा। और अगर यही पीड़ित निकल जाए तो हर पल फोन करके, भैया वो दो चार हजार रुपये मिलेंगे, थोड़ा सा बच्चा बीमार हो गया था, देखिएगा यार पेटीएम कर दीजिए। फिर दो दिन बाद किसी और भैया को, किसी और दोस्त को, किसी और यार को, साले से, मौसा से, चाचा से। कुछ लोग आदी हो जाते हैं, उनको खाने नहीं पचता है बिना उधार लिए, और ज्यादातर लोग मजबूर होते हैं, ज्यादातर लोग मजबूर होते हैं। तो आज जो चीनी और गुलाब जल का प्रयोग हमने किया है, इन दोनों सामग्रियों में शुक्र और चंद्रमा कूट कूट कर भरे पड़े हैं। अर्थात काल पुरुष की कुंडली से द्वितीयेश और चतुर्थेश को हमने कैप्चर कर लिया, जो इसी प्रकृति से प्राप्त होते हैं, जो आर्टिफिशियल नहीं होता। गुलाब का पुष्प गुलाब जल जिससे बनता है और गन्ने से चीनी बनता है, प्राकृतिक रूप से है। हाँ, उसको थोड़ा सा ड्यूरेबल बनाने बनाने के लिए थोड़े बहुत केमिकल वगैरह पड़ते हैं, उनके विषय अलग है। हमारा मूल भाव है शुक्र और चंद्रमा।
अब इन दोनों ग्रहों को समझ लीजिए कि अगर ये दोनों ग्रह आपके पक्ष में अपना वोट दे दें तो आपको राजा बनने से कोई रोक नहीं सकता। शुक्र चंद्रमा ज्योतिष विज्ञान की दृष्टि से इनकी युति को बहुत बुरा माना गया है, बट ऐसे लोगों को हमने अमीर देखा है। दरिद्र और भिखारी तो नहीं हो सकते, ये बात तो मान लीजिए। बाकी और भी बहुत सारे एस्पेक्ट होते हैं, कहाँ कहाँ इनका, हर ग्रह की निगेटिव पॉजिटिव चीज़ें तो होती ही हैं, ये तो बहुत कॉमन सी बात है, लेकिन कुछ कंफर्म है। शुक्र चंद्रमा में संबंध बराबर, मतलब ऐसे बहुत रेयर करना पड़ेगा, बहुत बुरा कोई योग आ जाए अचानक से, बर्बादी वाला आ जाए, अष्टमस्थ ग्रह की दशा आ जाए, अष्टमेश की दशा आ जाए, तो चाहे थोड़ा बहुत फॉर टाइम बीइंग कुछ समय के लिए हो जाए, अदरवाइज तो बिंदास। तो ये मजबूती प्रकृति प्रदत्त है। तो क्या उपाय करना चाहिए शुक्र चंद्रमा का, चीनी और गुलाब जल का बताता हूं मैं। एक कोई चांदी की कटोरी या स्टील की कटोरी ले लीजिए, उसमें 108 बूंद गुलाब जल डालिए और 7 चुटकी चीनी, बस इसको गीला कर लीजिए, मतलब ये लिक्विड फॉर्म में ही आ जाएगा, गीला हो जाएगा, कुछ दिन में, कुछ देर में ये चीनी इसमें घुलने लग जाएगी, गल जाएगी। 108 बूंद चीनी, गुलाब जल, मतलब मेरे ख्याल से 2 या 3 चम्मच तो हो ही जाएगा। घुल जाए जब चीनी इस 108 बूंद गुलाब जल में, उसके बाद दाहिने हाथ के अंगूठे से एक मंत्र लिखिएगा, स्क्रीन पर भी वो मंत्र चल रहा है, ओम ह्रीं श्रियै नमः। लिखना कहाँ है? एक सादे कागज पर, ब्लैंक शीट पर, ओम ह्रीं श्रियै नमः। उसी चीनी से सादे कागज पे अंगूठे से ओम ह्रीं श्रियै नमः, ये लिख लिया। अब इसके ऊपर घी का एक दीपक जला दीजिए। ये क्यों? गलत मार्ग से धन ना आए, शुक्र चंद्रमा मजबूत होकर के गलत मार्ग से धन ना दे, इसलिए हमने यहां पर सूर्य का प्रादुर्भाव करवाया। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। एक घी का दीपक इसी कागज पर रख दीजिए, सूख जाएगा थोड़ी देर में जो लिखा है। दीपक को शांत होने दीजिएगा, दीपक शांत हो जाए तो कागज को फोल्ड करके अपने पास रख लीजिएगा। यह प्रयोग शुक्रवार के दिन या सोमवार के दिन कभी भी किया जा सकता है, कोई भी कर सकता है, बच्चा बूढ़ा जवान। दो शर्त, नो नॉनवेज नो पत्थर, पेट में नॉनवेज ना हो, even egg is also not allowed.
और उंगलियों में कोई पत्थर ना पहने, क्योंकि पत्थर सत्यानाश करते हैं। अब आपके लिए अगर ये वाक्य नया लग रहा है तो आप यही वाक्य गूगल पर या यूट्यूब चैनल पर सर्च करिए, पत्थर सत्यानाश करते हैं। मेरा नाम भी डाल दीजिए, वीडियो आएगी, देख लीजिएगा पत्थर सत्यानाश कैसे करते हैं। लॉजिक, यह प्रयोग करेंगे, कागज अपने पास रखेंगे, अगले दिन मतलब अगला जब शुक्रवार या सोमवार आएगा, एक सप्ताह तक अपने पास रखिएगा, इसे रिपीट कर लीजिएगा। यह रिपीटिंग प्रोसेस, वही कागज रहेगा, चीनी गुलाब जल नया बनाइएगा, पुराना वाला तुलसी आदि के नीचे डाल दीजिएगा, तुलसी के पौधे के नीचे कहीं पर भी डाल सकते हैं। लिखने के बाद कटोरी धुल के रख लीजिएगा। इसी कागज पर सेम प्रोसीजर अगले फ्राइडे या अगले मंडे पुनः करिएगा। स्त्रियां किसी भी अवस्था में कर सकती हैं, किसी भी अवस्था में बिंदास होकर करिए। पवित्र पवित्र कुछ नहीं होता, बिंदास रहिए, आप हमेशा पवित्र हैं। मेरे कोई भी प्रयोग पीरियड के दौरान हंड्रेड परसेंट किए जा सकते हैं। जाइए कर लीजिए। कुछ पाप लगे तो बोल दीजिएगा कि santosh santoshi जी जाने। तो कोई संदेह हो अगर तो आप कमेंट बॉक्स में नीचे लिख दीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। तो इसे करिए। माँ भगवती की कृपा, माँ लक्ष्मी की कृपा आप सब पर रहे, आप लोग हमेशा अमीर रहें, धन हमेशा रहे और किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े। बस यही मजबूती और यही मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ। अपने इस AstroFriend को अनुमति दीजिएगा और रात दस बजकर तीस मिनट पर फेसबुक पर लाइव मिल सकते हैं। Thank you so much. नमस्कार, श्री राधे।